सो हे गाइस, यहाँ पर हम बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले हैं। आप लोगों को पता होगा कि मैथ मैं आपकी शुरू कर चुका हूँ कक्षा दसवीं की, तो मैंने सोचा आप लोगों को साइंस पढ़ाई जाए और हिंदी पढ़ाई जाए क्लास 10th की। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि मैं तीनों विषय एक साथ नहीं पढ़ा सकता, क्योंकि जो आपका चैनल है इसकी मुझे एडिटिंग खुद करनी होती है, वीडियो पूरी मैं ही शूट करवाता हूँ, सब कुछ टैग डिस्क्रिप्शन जो भी सब कुछ होता है अरेंज मैं पूरा करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तीनों विषय एक साथ पढ़ाना संभव था, लेकिन हमने सोचा यार आपके लिए ऐसा क्या कर सकते हैं कि आप अच्छे से अच्छे नंबर ला पाएँ, क्योंकि आप कह रहे थे कि सर हमें साइंस पढ़ाइए, हिंदी पढ़ाइए, ये विषय पढ़ाइए, वो विषय पढ़ाइए। तो हमने दो का अरेंज कर लिया है, हिंदी का अरेंज हो गया और साइंस का हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सपना मैम है। कुछ दिन पहले हमने भारत की प्रथम महिलाओं नाम पे एक वीडियो डाली थी, इन्होंने ही डाली थी। तो यहाँ पर अच्छा रिस्पांस आया, जितना भी आया। हमने सोचा हिंदी मैम से इतनी अच्छी बनती है, जितना जब मैं क्लास 10th में पढ़ता था इन्हीं से पढ़ी थी, तो यार मुझे इतना अच्छा समझ में आया। मेरे नंबर उस वक्त साथ में 92 आए थे, तो यार बहुत अच्छे नंबर है हिंदी में उस वक्त, है ना। तो मुझे लगा कि यार आप लोगों के लिए भी मैम को लाया जाए और आपको समझाया जाए हिंदी, है ना। तो ये आपको हिंदी पढ़ाएंगी, बकाया इंट्रो इनसे भी आपको दिलवाएंगे कैसे क्या करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, ये निशा मैम है, ये आपको साइंस पढ़ाने वाली हैं, बहुत ही अच्छी साइंस पढ़ाती हैं। जैसे कि कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो डलवाई थी इनसे, उस वीडियो का नाम क्या था कि भारत के राष्ट्रपति जो हैं आप वो याद कैसे करेंगे ट्रिक के साथ, है ना। तो हमें पता चल गया कि हाँ, जो यहाँ पर हमारी जो निशा मैम है बहुत अच्छा पढ़ा लेती हैं, बकाया बच्चों को अभी भी पढ़ाती हैं। ये, ये शायद हमसे एक साल छोटे हैं, है ना, लेकिन इनकी जो साइंस है बहुत अच्छे नंबर आए थे। हमने सोचा कि यार बच्चों मतलब कि आप लोगों को पढ़ा सकते हैं अच्छी तरीके से। इस साल मैम की कॉलेज है तो ट्राई करेंगी आपको बहुत अच्छी बेहतर तरीके से साइंस पढ़ाने की और मैम हिंदी पढ़ाने की। तो इन्हीं के अपन मुंह जबान से सुन लेते हैं कि आपको आखिरकार कैसे पढ़ाएंगी हिंदी और साइंस। तो सबसे पहले हम निशा मैम को देते हैं और आपको बताएंगे कि साइंस कैसे पढ़ाएंगी।
हाय फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को साइंस पढ़ाने वाली हूँ क्लास 10th की। और, और अगर आप लोग मेरे साइंस 10th class की साइंस पढ़ेंगे तो आप लोग बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे आपकी वार्षिक परीक्षाओं में, और आप बहुत ही अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं। और जो है ना वो आप बहुत ही अच्छे तरीके से अपने मम्मी पापा का नाम भी रोशन कर सकते हैं। और मेरी वीडियो कल से आपको हर रोज़ देखने को मिलेगी, तो आप मेरी वीडियो हर रोज़ देखिएगा और बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे आप लोगों को।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैम का सीधा मतलब ये है, मैम ज़्यादा बोलती नहीं है। उनका कहने का मतलब ये रहता है कि पहली बात तो हेजिटेशन होती है, पहली बार चैनल पे आए हैं, आप समझ सकते हैं। मैं तो आपके साथ रोज़ बात करता हूँ, लेकिन जो उन्होंने पहली बार इतना बोला है, बहुत बड़ी बात है। तो उनका सीधा कहने का मतलब ये है कि हम आपकी जो साइंस इस तरीके से मतलब कि पढ़ाने वाले हैं, एक भी नंबर नहीं छूटेगा अगर आप रोज़ वीडियो देखें, क्योंकि रोज़ वीडियो अब साइंस की डलने वाली है। बिल्कुल फर्स्ट चैप्टर से जो आपका रासायनिक वाला मतलब कि जो चैप्टर है विज्ञान में, ठीक है, तो वो पूरा अच्छी तरीके से ब्लू प्रिंट के हिसाब से आपकी साइंस यहाँ पे पढ़ाने वाली है। तो यहाँ पर अब हम सपना मैम से उनका इंटरव्यू पूछेंगे और आप कैसे हिंदी पढ़ाएंगे, कैसे तैयारी करवाएंगे बच्चे की, तो यहाँ पर आप बता दीजिए।
तो हेलो गाइस, मेरा नाम है सपना और मैं आज से आपको कक्षा दसवीं की हिंदी ग्रामर कंप्लीट करवाने वाली हूँ। तो आप सारी टेंशन हिंदी ग्रामर की मुझे दे दीजिए। आपका केवल काम क्या होगा, वीडियो को लास्ट तक देखना, उसको समझना और अपने घर में पढ़ना, ये सारे काम आपको बस करने पड़ेंगे। बकाया आपको हिंदी ग्रामर में टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको हिंदी ग्रामर पूरी कंप्लीट करवा दूंगी कक्षा दसवीं की। ओके गाइस, तो फिर
आप देख पा रहे होंगे मैम को भी बहुत ज़्यादा हेजिटेशन हो रहा है। बकाया आप लोगों की हिंदी इस प्रकार से तैयार की जाएगी, क्योंकि मैम इतने अच्छी तरीके से आपको समझाएंगे, आपको ऐसा लगेगा हाँ यार इतनी सरल तरीके से भी समझाया जा सकता है हिंदी को, क्योंकि एग्जाम्पल होते हैं, अलंकार हो गया, रस हो गया, काव्य, जितने भी यहाँ पे होते हैं आपको मैम पढ़ा देंगे। मैं तो इतना हिंदी जानता नहीं हूँ क्योंकि क्लास इलेवेंथ में ही मैथ ले ली थी और हिंदी बहुत कम ही पढ़ते थे। बकाया मैम को बहुत अच्छी आती है, आपको पढ़ा देंगे। ब्लू प्रिंट के हिसाब से आपकी तैयारी करवाई जाएगी एमपी बोर्ड में जो हिंदी का पेपर होगा 2023 में। तो वीडियो अब हिंदी की भी रोज़ कल से आने वाली हैं। बकाया आपको ये हमारा बिग अनाउंसमेंट, मेरे हिसाब से बहुत बड़ा, मेरे जीवन का सबसे बड़ा अनाउंसमेंट है, क्योंकि मैं पहली बार किसी को ट्राई करवा रहा हूँ अपने चैनल पर पढ़ाने का। बकाया मैम भी नहीं है, उन्होंने कभी ऑनलाइन नहीं पढ़ाया, ऑफलाइन तो खूब पढ़ाया है लेकिन ऑनलाइन नहीं पढ़ाया। ऑनलाइन पढ़ाने में और ऑफलाइन पढ़ाने में ज़मीन और आसमान का अंतर होता है, ये आपको पता है ना। तो समझ सकते हैं आप कितना हेजिटेशन होता है, कितना डर लगता है। बकाया कोशिश पूरी करेंगे समझाने की, तो कमेंट जरूर करना कैसा अनाउंसमेंट लगा, कैसी हमारी ये सोच है। बकाया अगर आपको वीडियो अच्छी लगे रोज़ तो ज़रूर देखना। बकाया तैयारी आपकी बहुत अच्छी तरीके से, है ना।
और लाइक भी कीजिए।
तो मैम लोग कह रहे हैं कि लाइक भी जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। रोज़ कल से वीडियो मैथ साइंस हिंदी की आने वाली है। तो जब तक के लिए बाय।